सभी का बहुत-बहुत स्वागत यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि अब मेरी प्रशंसा इतनी कर दी गई है इस मंच से कि मुझ पर पूरा दबाव बनाया गया है लेकिन जितेन जी और सभी लोग जो यहाँ पर बैठें आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत बहुत सारे चेहरे जो यहाँ पर दिख रहे हैं वो हर चेहरा अपने आप में एक कहानी है तो कहते हैं ना कि मिल ही जाएगी मन्जिल भटकते भटकते गुमरा तो वो है जो घर से निकले ही नहीं आप लोग घर से निकले आपने हिम्मत दिखाई भारत का शान एक एक चेहरा आज मेरे सामने यहाँ पर मौजूद है और पटना से 2992 किलोमिटर दूर हम लोग दुबई में बैठें एक कमरे में अपने अंदर बिहार को समेटे आज आपके सामने एक बिहारी खड़ी है और एक अलग ही गर्व की अनुभूती होती है इस बात पर एक और शेरिस पर याद आ गया कि उस शक्स को कोई गिरा नहीं सकता जिसने चलना ही ठोकरों से सीखा हम लोग बिहार में शुरुआती जिन्दगी में शायद इतनी मुश्किलों का सामना कर लेते हैं कि पत्थर से फॉलादी होकर सड़क पर निकलते हैं कि जो भी होगा उससे कम ही होगा फिर रास्ता खुदी आसान हो जाता है आरव है कहांँ आरव हाँ यहां बैठें आरव आरव कुछ दिर पहले मुझसे मिले थे और आरव ने मुझसे पूछा ma'am how was your journey how did you begin your journey it's all right आप बैठी आपको मैंने कहा था ना मैं आपको अपनी जनी यहां से बताऊंगी बिहार से निकल कर दुबई पहुचना तो अलग बात है, हम लोगों के लिए दिल्ली पहुचकर कुछ करना ही बहुत बड़ा सपना था और मैं अकेली निकली थी, मुझे आज भी वो सर्थ सुबा याद है जब निलांचल एक्सप्रेस से मैं राजधानी के दिल्ली रेल्वे स्टेशन पर अकेली उतरी थी संघर्ष जीवन का हिस्सा बनता चला जाता है जब आप बिहार से निकलते हैं क्योंकि आपके सपने बहुत बड़े होते हैं और उन्हीं सपनों को पूरा करने के लिए मैंने बहुत आजमाईश की मैंने बॉटनी ओनर्स किया मैंने सोशल वर्क में बहुत दिनों तक काम किया यह 1993 की बात है 1993 और उसके बाद NGO से के साथ काम करते करते मुझे लगा कि बहुत जादा परिवर्तन समाज में हो नहीं पात हैं उनकी सोच को कैसे चालेंज कर सकते हैं तब मेरा जो रुजहान है वो पत्रकारता की तरफ बढ़ा और फिर बाकी की कहानी है लगबग 20 से जादा वर्षब हो चुके हैं पत्रकारता में और आज यहां पर मौझूद हूं मैं आपके सामने तो कुछ तो मैंने हासल कर ही पारिया होगा जीवन में हाला कि मुझे आज भी लगता है कि बहुत कुछ करना बाकी है और अभी शुरुआत ही है लेकिन बात बिहार की मिंदा चटपूजा में गंगा घाट है मिथला की मिठास है वैशाली का वैभव है भोजपूरी का अलग मजा है राजेंद्र प्रसाद की धर्ती है गौतम बुद्ध की भूमी है जेपी का अंदोलन है लेकिन आज बिहार कहां खड़ा है यह सवाल हम सब के मन को कचोटता है कि हम बाहर आकर तो इतना चमक लेते हैं अपनी जगा बना लेते हैं हर क्षेत्र में हम सर्वोचिता तक पहुँच जाते हैं लेकिन उस बिहार में क्या रह जाता है पीछे आखिर क्यूं वो राज आज भी जैसा बनी जी ने बताया कि चाह आप लोग इसलिए कठा हुए है कि कुछ योगदान आपका हो मैं भी उसमें योगदान करने को तयार हूं और बिहारी तो वैसे ही अपने आप में बिंदास होता है लाजवाब होता है मददगार भी बहुत होता है साथ घर दूर भी किसी के घर में परिशानी हो तो कर चलने का और इसलिए कहते हैं कि हम हवाओं का रुक बदल रहे हैं आए दुनिया हमारे साथ चले एक बात जो मुझे लगता है कि शायद जिस पर हम सब को सोचने की जरूरत है वो यह है कि जो लोग तांत्रिक विवस्ता या जो चुनावी विवस्ता बिहार में रही या वो सिर्फ इसके लिए जिम्मेदार है या फिर जितना हम सब को करना था उसमें भी कहीं कमी रह गई क्यूंकि जादा तर जो लोग काबिल रहते हैं वहाँ पर व्यवस्ता की कमी इंफ्रस्ट्रक्चर की कमी की वजह से बहतर ऑपोचुनिटीज की तलाश में वहां से निकल आने रहूंगी हाँ यह बात जरूर है कि जब चुनाव कवर करूंगी तो निश्पक शोकर करूंगी क्योंकि यहां आने के बाद मुझे दीरे दीरे लोगों की political affiliations पता चले लेकिन उन सब के बावजूद बिहार को लेकर हम सब के दिल में बहुत इमानदारी है और उसमें कोई शक्त नहीं कर सकता है तो अक्सर मेरी आदत ही होती है कि लोग सवाल पूछें और मैं उसका जवाब दूँ इसलिए मैंने निवेदन किया था कि अगर आप लोगों के मन में कोई सवाल है तो आप लोग पूच सकते हैं लेकिन बिहार पर कैसी कैसी भरांतियां है वो समसुनिये बिहार के लोगों अंदास बढ़ा अलग होता है जहा अगा के बूलते हैं फिर आपको कॉम्प्लिमेंट भी मिल जाएगा अचा आपकी आवास से नहीं लगता कि आप बिहार कि भर नहीं में हों बिहार की भर कि मेरी तुझके जालेट कि सारी पढ़ाई दिल्ली से ही हुई तो पबंधार बोलते थें कि तुम भी यारी रहोगे त手 कि रहे और बहुत कर से कहते थे आज मुझे लगता है कि सब कुछ बदल रहा है लोगों की सोच बदल रही है लोगों की राय भी बदल रही है और वो इसलिए क्योंकि हम लोगों ने बड़ी मेहनत से ये मकाम हासल किया है हम लोगों ने अपनी जिन्दगी में सब कुछ नियुच्छावर करके इस मकाम पर पहुँचा है तो आरफ जैसे सभी बच्चों से मेरा संदेश यही है इतना गर्व करो अपने बिहार से होने का उस मिट्टी का वो माटी बेश कीमती है कोई नेता, कोई पिछड़ापन उस माटी की खुबसूरती को हमसे नहीं चीन सकता है वो माटी की खुबसूरती हमारे ललाट पर चमकती है हम जहां भी जाते हैं और वही हमारी ताकत है जब हम किसी भी क्षेतर में बहुत अच्छा करते हैं तो जीवन की शुरुवात हम सब भी हारीयों की ऐसे होती है कि कैसे कोई रास्ता मिल जाए बस एक मौका मिल जाए लेकिन उस एक मौके की कीमत हम भी हारी ही समझते है और बहासे एक सर्वोच्चता का सफर शुरू होता है तो मैं अब बस अंत करती हूं अपनी बातों का मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छी पहल है आई पीएफ जिसके जरीए लोगों को जोड रहे हैं और ये बिहार चाप्टर तो एकदम ही अनूठा है क्योंकि इससे बहुत ताकत मिलेगी आरा के भी लोग दिख रहे हैं मुझे ओर आजिला घर भार कॉन बात का डर बार ये लिगानाा का बोले के बार हम तो भोजपूरी में एक दम परंगत बानी आतप थीक अहां किया करे इची ना करे इची हम सब भाषा पता है थोड़ी बहुत हर भाषा पता है लेकिन भोजपूरी में तो अच्छा बड़ा दिल्चस्प है मेरे पिता जी के साथ जब हम लोग छोटे थे तो जाते थे तो जैसे ही मनेर के पास पहुंचने लगे गाऊं की तरफ पहुंचने लगे तो गाड़ी में अंदर भी हम लोगों से भोजपूरी में बात करने लगते थे अब बाहर वालों से तो कर रहे हैं हम से क्यों बोजपूरी में बात कर रहे हैं ये मिट्टी और ये खुश्बू आती है वो हवा की और वो हमें वो लाती है अपना जो बच्पन बीता है उसकी कहानी लाती है मन में इसलिए हम लोग बोजपूरी में बात करते हैं तो भोजपूरी कितने लोग हैं आ रहा के यहां पे, काफी लोग हैं, सिवान की संख्या जादा है, आजकल चमपारन मीठ खूब बन रहा है, दिल्ली में भी मिल रहा है, लेकिन जहां भी जाईए, खूब ऐसा उदारन बनिये कि लोग बिहार का नाम, वैसे भी आप सब लोग इतना गौरवशाली बना ही रहे हैं, और मैंने भी इस प्रोफेशन को इसी तरह से ट्रीट किया, अतलब इस प्रोफेशन में मैं आई, तो ये मेरा बिहार बन गया और म उसी में आगे बढ़ रही हूँ, तो मुझे लगता है कि जहां भी आरक्षेत्र में आप लोग हैं, यूही चमकते रही हैं, और मेरी शुब कामना हैं इस पूरे फोरम के साथ, कि आप लोग ऐसे ही नाम रोशन करें, और कुछ बिहार में ऐसा हो, कि हम शायद एक दिन ये बोलें कि पर क्यापिटा इंकम हो, डिवेलपमेंट हो, उस पूरे इंडेक्स में बिहार लीड करें भारत को, जैसा एक वक्त पर हम शिक्षा के क्षेत्र में करते थे, बहुत धन्यवाद आप सबी.